सत्नमो अदेश गुरुजी के उम गुरुजी स्रिनाज जी गुरुजी को अलग आदेश, माभगवती को अलग आदेश, राची वाले भहरा बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश, आदेश मतांगी साधना, उच्छिस्ट चंडालनी साधना और बहुत सारी साधनाओं के बारे में आप लोगों ने पूछा उन सबसे बैतर साधना है, उन सबसे कम डेंजरस साधना है, ग्रेहस थो भी कर सकते हैं यह विप्र चंड डालनी प्रतक्षिकरन साधना है बहुत सीक्रेट साधना नहीं है यह आपको खोजने से मिल भी जाएगा लेकिन इस साधना को करने से पहले आप जो है अपने गुरू का परामश्च जरूर ले साध दिन की यह साधना है एक अच्छा साधक इस साधना को मा का रूप है वो प्रट्यक्ष हो जाएगा और नहीं होता है तो फिर 21 दिन 21 दिन में तैह है जो दुसरा 21 करेगा उसमें इनका दर्शन जरूर होता है तो चंडालनी, उचिस्ट चंडालनी, विप्र चंडालनी दस महा विद्या में आती है। क्योंकि ये सात्विक मंत्र है, जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ, ये साबर नहीं है, तो सात्विक विदी में क्या होता है, कि आप बिलकुल ही सात्विक रहेंगे, मतलब भोजन से सात्विक, शरीर से सात्विक, ठीक है, तो जिस जिस चीजों का सात्विक धर्म में फॉल भोजन करना ठीक है आप अपने बिष्तर पर नहीं सो सकते हैं आपको सोना है नीचे ठीक कि तो पहले दिन आप दिन पर निरहार रहिएगा भूखे रहिएगा उसके रात में आप सोने जाइएगा किसी जगापर जो कि आपका बिष्तर नहीं नीचे बिशा करके आप मद्यरात्री में आप सो करके उठेंगे और कुछ मोट मीठा भोजन पाएंगे आपका जो व्रत दिन भरका रहेगा आप जब सो करके आधी रात में उठेंगे उस समय तुटेगा थोड़ा सा मीठा भोजन करिएगा और उसके बाद किसी उचिस्ट जगापे जाएगा उचिस जगह आप ऐसे समझ दूना कि जहां पर बैठके आप फुजा पाट नहीं कर सकते हैं जहां आपको देख के लगया रहे नहीं यहां यहां पुजा कैसे कर सकते हैं तो वही आपके लिए विप्रेचन डालेनी साधना के लिए सबसे उत्तम जगा होगा ठीक है तो आप वहां चीजें अपने आसपास दिखेंगी तो डरिएगा मत मैंने शुरू में बोला कि गुरू से थुड़ा आप एक बार पूछ लीजेगा कि मैं यह साधना करने जा रहा हूं तो गुरू का शिरवाद लेके करिएगा तो जैसे आप 2-3 दिन साधना कर लेंगे तो आपको विच आतवे दिन मा किसी रूप में आपके सामने उपस्तित होती है ठीक है जब मा आपके सामने उपस्तित होती है तो आपको ना भैभीत होना है ना मोह में बच जाना है आपको सीधे मा को पकड़ना और बोलना ऐसा है मा कि तुम अब मेरे साथ मेरी मा के रूप में हमेशा रहो और मैं जो बोलू, वो सब कारिय तुम करो, मेरे बुलाने पर तुम आना, ठीक, ऐसे नहीं कि वाद देख लिया, मा बहुत मुहक रूप में आई है, वाह मा, यह डर के भागने लगा, ऐसा नहीं करना है, जिनका साथ दिन में मा का प्रतेक्षिकरन नहीं होता है, वो भी बार बताऊंगा, इसको ध्यान से आप लोग सुनिएगा, ओम नमस चामुंडे, प्रचंडे, इंद्राये, ओम नमो विप्रचांडालिनी, शोबिनी, प्रकर्षनी, आकर्ष्य, द्रव्य, मानये, प्रबल मानये, हुमभट स्वाह, इस मंतर को शुरू करने से पहले, जैसे मैं कुछ-कुछ मंतरों में बोलता हूँ, इसको बिलकुल ही कंठास्त कर लीजेगा, ठीक है, क्योंकि जब आप उची स्थानों पर बैठते तो बहुत तरह का एनरजी अटाक हो सकता है, तो उसमें क्या करना है, कि अपने आपको सिक्योर करके, और जल्दी से जल्दी इस म असमशान में करेंगे, करो, ठीक है, लेकिन असमशान का एक टाइम लिमिट होता है, कोशिश करना चाहिए 15 मिनट से जाद है, असमशान में कोई भी क्रिया ना करें, तो इस मंतर को आप 2100 पहली बार जपेंगे, क्या करना है, सुबह से भूके रहे, ठीक है, बिलकुल पव वापस हो गए, ठीक है, ऐसा आपको निरंदर साथ दिनों तक करना है, किसी को साधना को जब आप शुरू करेंगे, तो किसी को इस साधना के बारे में पता नहीं चलना चाहिए, ये भी एक इसका सिद्धान्त है, उसके बाद आपको कुछ-कुछ चीजे दिखेंगी, और प्रतिक्षिकरन साधना, आज के लिए इतना ही, अगर आप लोगों को भूतों से कॉम्निकेट करना है, बात करना है, तो आप मेरी किताब खरी सकते हैं, Amazon, Flipkart हर जगा, और पूरे विश्व में ये मिलता है, इसके अलावा, आप मुझसे बात कर सकता है, ये call me for app डाउनलो आप appointment लेकर के मुझसे WhatsApp पर बात कर सकते हैं, आज के लिए इतना ही माचंड़ना लेएं, आप सभी को आदेश, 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 आदेश